नमस्कार, Hindi Sahitya warta में आप हैं इस वक्त सुभाष ठाकुर के साथ। Nta ugc net विषय हिंदी की हमारी तैयारियां चली हैं और इकाई दो में हम सूफी काव्य धारा के अंतर्गत जो प्रमुख सूफी कवि हैं उनके बारे में आज बात करने जा रहे हैं। तो चलिए शुरुआत करते हैं आज के लेक्चर की। सूफी काव्य में हम देख लेंगे प्रमुख कवियों को। सबसे पहले आते हैं जो पहले कवि हैं इसके, वो हैं असाइत। तो इनकी जो रचना है उसका नाम है हंसावली और हंसावली का जो रचना काल है देखिए वो है 1370 ईस्वी। तो कुछ एक विद्वान हैं हिंदी साहित्य में जो क्या मानते हैं कि जो असाइत कृत हंसावली है वो जो सूफी प्रेमाख्यानक परंपरा की प्रथम कृति है। तो वो है डॉक्टर नगेंद्र और गणपति चंद्र गुप्त। ये मानते हैं कि ये जो हंसावली कृति है ये क्या है, सूफी काव्य धारा की प्रथम कृति मानी जाती है। लेकिन अन्य विद्वान इसको मानने से इनकार करते हैं, इसीलिए जो सर्वमान्य मत है वो हंसावली की ओर नहीं जाता है। क्लियर है? अगर इस तरीके से प्रश्न आए कि डॉक्टर नगेंद्र या गणपति चंद्र गुप्त किस कृति को सूफी काव्यधारा की पहली कृति मानी जाते मानते हैं तो वो है हंसावली। अगला जो बिंदु है देखिए महत्वपूर्ण, वो है कि इसकी जो नायक और नायिका कौन है, तो इसके बारे में भी प्रश्न कई बार पूछ लिया जाता है। जैसे हम मिलान में देखते हैं कि कौन सी जो या राजकुमारी दी जाएगी या पात्र दिया जाएगा या किस से संबंधित है, तो हमें थोड़ी सी उसके बारे में भी जानकारी होनी चाहिए। तो इसका जो नायक है देखिए वो है राजकुमार और जो नायिका है वो है पाटन देश की राजकुमारी हंसावली। तो देखिए यहाँ पर हंसावली जो नायिका है उसी के नाम पर इस रचना का भी इन्होंने नामकरण किया है। तो ये इसकी हमने कल विशेषताओं में इसको पढ़ लिया था। तो यहाँ पर हम देख रहे हैं कि बात जो विशेषताओं में हमने की थी वो सत्य साबित हो रही है। ठीक है, इसका जो रचना स्रोत है वो है विक्रम बैताल की कथा। तो विक्रम और वैताल की कथा क्या है, इसका रचना स्रोत माना जाता है। ठीक है, एक तरीके से आधार माना जाता है। अगला है कि आध्यात्मिकता और गृहस्थ वातावरण का अभाव। तो इसमें क्या है, जो आध्यात्मिकता है उसका इसमें अभाव दिखता है और गृहस्थ जीवन एक तरीके से उसका भी इसमें क्या है, अभाव पाया जाता है। क्लियर है। लेकिन बहुत सारी चीज़ें ऐसी हैं जो इसमें मानी जाती हैं कि वो जो सूफी काव्यधारा के अंतर्गत आती हैं उन पैरामीटर्स को ये क्या है एक तरीके से पूरा करती हैं, फुलफिल करती हैं। इसीलिए जो डॉक्टर नगेंद्र मानते हैं कि इसको रखना ज़रूरी है किसमें, सूफी काव्यधारा में। हालांकि जो आचार्य रामचंद्र शुक्ल है उन्होंने इसको स्थान नहीं दिया है। क्लियर है। वो मानते हैं मृगावती को, कुतुबन की जो मृगावती है जो 1501 में रची गई थी उसको वो मानते हैं। तो चलिए आगे हम उसके बारे में विस्तार से पढ़ेंगे। ये तो हो गई पहले असाइत, असाइत की बात। अगले हम देख लेते हैं, अगले जो हैं वो है मुल्ला दाऊद, जो दूसरे सूफी कवि हैं। तो इनकी जो प्रमुख रचना है देखिए चंदायन, तो ये बहुत महत्वपूर्ण रचना है। सर्वमान्य मत है कि जो मुल्ला दाऊद की चंदायन है यही क्या है, सूफी काव्यधारा की प्रथम कृति मानी जाती है। तो इसका जो प्रकाशन वर्ष था वो था तेरह सौ उन्यासी। देखिए यहाँ पर हम सिलसिलेवार तरीके से एक एक करके पढ़ रहे हैं, अगर इसी तरीके से क्रम वाइज हम इनको याद रखेंगे तो इस तरीके से हमारा काम चल पड़ेगा, क्योंकि जो पहली वाली जो रचना थी तेरह सौ सत्तर ईस्वी में असाइद की, और अब जो तेरह सौ उन्यासी में मुल्ला दाऊद की जो चंदायन आ गई है। क्लियर है? तो इसे प्रथम प्रेम प्रेमाख्यानक काव्य माना जाता है। तो अधिकतर जो विद्वान है या सर्वमान्य जो मत है वो किसको मानते हैं, मुल्ला दाऊद की चंदायन को ही मानते हैं कि ये जो पहली प्रेमाख्यानक काव्य है। ठीक है, तो रामकुमार वर्मा ने इसे प्रथम माना है। तो देखिए सबसे पहले इसको किसने माना था, डॉक्टर रामकुमार वर्मा ने बोला था कि जो मुल्ला दाऊद की चंदायन है यही प्रथम प्रेमाख्यानक काव्यकृति है, है ना। तो इसका जो रचना स्थान है वो देखिए कहाँ पर है, डलमऊ रायबरेली जिला है। तो इसका जो रचना स्थान माना जाता है डलमऊ रायबरेली जिला। क्लियर है। पूर्वी भारत में प्रचलित लोरिक, उसकी पत्नी मैना और उसकी विवाहिता प्रेमिका चंदा की ये प्रेम कथा पर आधारित इसमें कहानी किसकी है, जो पूर्वी भारत में प्रचलित लोरिक और उसकी पत्नी मैना। फिर देखिए उसकी विवाहिता प्रेमिका भी आ गई चंदा। ठीक है, तो कहने का अभिप्राय क्या है, देखिए इसमें एक प्रेमी है, एक उसकी पत्नी है और उसके साथ ही साथ क्या है, एक विवाहिता प्रेमिका भी है। तो मतलब ठीक वैसे ही जैसे पद्मावत में है, है ना, जो रतन सेन है उसकी जो बीवी है नागमती, उसके अलावा वो किस पर, पद्मावती पर आसक्त होकर उससे भी विवाह कर लेता है। तो ठीक देखिए ये है जो हम पिछले कल पढ़ रहे थे, जो इसकी सूफी काव्यधारा की विशेषता है कि इसमें कथानक रूढ़ियां हैं, मतलब एक तरीके से इसमें कथानक चलता है। ठीक है, अगला है कि माता प्रसाद गुप्त इसे लोर कहा या लोर कथा से भी अभिहित करते हैं, तो इसीलिए इसको लोर कहा या लोर कथा के नाम से भी जाना जाता है। तो ये नाम इसको किसने दिया था, ये माता प्रसाद गुप्त ने इसे कहा था, लोर कहा या लोर कथा। क्लियर है। तो यहाँ से ये वाला प्रश्न बनने की संभावना रहती है कि किस रचना को लोर कहा या लोर कथा के नाम से जाना जाता है, तो वो है मुल्ला दाऊद की चंदायन को। तो देखिए नीचे लिखा है कि पद्मावत की भांति चंदा को भी अलौकिक सत्ता के प्रतीक के रूप में वर्णित किया गया है। तो देखिए इसमें क्या है कि जो पद्मावत है, जो जायसी की रचना है, उसी की तरह इसमें भी क्या किया गया है, जो चंदा है उसको ईश्वरीय रूप में एक तरीके से क्या है वर्णित करने की कोशिश की गई है। ये भी हमने पिछले कल विशेषता में पढ़ लिया था कि इसमें क्या होता है, इसमें जो स्त्री रूप में जो है परमात्मा को वर्णित किया जाता है, है ना। और इसकी जो भाषा है देखिए वो परिष्कृत अवधि है। तो भाषा क्या है इसकी, परिष्कृत अवधि। तो ये हो गया मुल्ला दाऊद के बारे में थोड़ी सी जानकारी। अब हम देख लेते हैं अगले जो तीसरे रचनाकार हुए हैं सूफी काव्यधारा के, जो तो तीसरे रचनाकार हैं देखिए वो हैं ईश्वरदास। तो इन्होंने इनकी जो प्रमुख रचना है देखिए सत्यवती कथा, और जिसका रचना काल है 1500। हालांकि कुछ एक विद्वान इसको 1501 भी मानते हैं। डॉक्टर नगेंद्र की बुक में आपको मिलेगा इसका जो समय है वो 1500। क्लियर है? तो ईश्वरदास की जो रचना है सत्यवती कथा, देखिए इसको पहली कृति कौन मानते हैं? इसको मानते हैं हजारी प्रसाद द्विवेदी। तो वो कहते हैं कि जो ईश्वरदास की सत्यवती कथा है वही क्या है, सूफी काव्य परंपरा की प्रथम कृति मानी जाती है। जबकि शुक्ल इसे क्या करते हैं, वो इसे भक्तिकाल की किसी भी धारा में स्थान नहीं देते। ठीक है, तो शुक्ल क्या कहते हैं कि ये जो ईश्वरदास की सत्यवती कथा है वो क्या है, सूफी काव्यधारा के अंतर्गत नहीं आती है, क्योंकि जो ईश्वरदास हैं, देखिए भरत मिलाप और अंगद पैज इनकी दो रचनाएं हैं जो राम भक्ति की कृतियां हैं, तो इसलिए ये क्या करते हैं कि इसको इसमें स्थान ही नहीं देते। हालांकि वो भक्तिकाल में ही इनको स्थान नहीं देते हैं। बहुत सारे विद्वान इसलिए नहीं कहते क्योंकि इन्होंने क्या है राम काव्य भी लिखा है, परंतु इनकी जो सत्यवती कथा है वो कहीं ना कहीं जितनी भी चीज़ें हैं जो सूफी काव्य के लिए ज़रूरी होती हैं उन चीज़ों को वो पूरा करती हैं, तो इसलिए अन्य विद्वान क्या मानते हैं कि इसको नकारा नहीं जाता जा सकता। और डॉक्टर नगेंद्र भी इसी बात से सहमत हैं कि जो चीज़ें एक सूफी रचना को के लिए होना ज़रूरी है वो क्या है, सत्यवती कथा में है, तो इसलिए हम इसको सूफी काव्यधारा के अंतर्गत ही रखेंगे। क्लियर है? आगे आता है कि कथानक का संबंध राजकुमारी सत्यवती एवं राजकुमार ऋतुपर्ण के प्रथम दृष्टिजन्य प्रेम प्रसंग से है। तो देखिए लव एट फर्स्ट साइट वाली बात यहाँ पर है कि जो राजकुमार ऋतुपर्ण है और उनकी जो प्रेमिका है राजकुमारी सत्यवती, तो जब ऋतुपर्ण सत्यवती को देखता है तो उसको पहली नज़र में ही उससे प्रेम हो जाता है। ठीक है, तो उनके प्रेम प्रसंग की ये कहानी है। तो पूरा का पूरा कथानक क्या है, उन दोनों के इर्द गिर्द ही घूमता है। ठीक है, प्रारंभ में नायक नायिका के शाप से कोढ़ी हो जाता है। तो देखिए इसमें क्या होता है कि जो शुरुआत में जो नायिका होती है वो क्या है, नायक को श्राप दे देती है और जिससे वो कोढ़ी हो जाता है। लेकिन अंत में क्या होता है कि उन दोनों का विवाह हो जाता है और उसको शाप से मुक्ति भी मिल जाती है। तो बहुत रोचक कथा है ये सत्यवती कथा। ठीक है, तो इस तरीके से इसका क्या हुआ, समापन हो जाता है। तो ये थे तीसरे जो रचनाकार हैं ईश्वरदास, और इनकी जो प्रमुख रचना थी सत्यवती कथा। क्लियर है? अब हम देख लेते हैं अगला, अगला है कुतुबन। तो इनकी जो कृति है मृगावती, और शुक्ल इसे क्या मानते हैं, शुक्ल द्वारा प्रथम प्रेमाख्यानक रचना बताई गई है ये। ठीक है, और इसमें देखिए क्या है कि चंद्रनगर के राजा गणपति देव के राजकुमार और कंचनपुर के राजा रूप मुरारी की कन्या मृगावती की ये प्रेम कथा है। तो शुक्ल इसको मानते हैं कि ये पहली कृति है सूफी काव्यधारा की। क्लियर है? ठीक है, आगे आते हैं जो सबसे महत्वपूर्ण चीज़ है सूफी काव्यधारा में, या जो प्रमुख कवि हैं मलिक मोहम्मद जायसी। तो इनका जन्म हुआ था चौदह सौ बयानवे ईस्वी में, और इनकी जो कृति है देखिए महत्वपूर्ण रचना है इनकी पद्मावत। इसके अलावा इन्होंने अन्य जो दो इस इनकी प्रमुख रचनाएं हैं, देखिए अखरावट और आखिरी कलाम, ठीक है, उनके बारे में हम बाद में देखेंगे। पहले हम देख लेते हैं जायसी के बारे में कि इनकी जो प्रमुख रचना है पद्मावत, उसके बारे में। तो जायसी सूफी कवियों में श्रेष्ठ माने जाते हैं और ये जो जिस प्रकार कबीर निर्गुण धारा की जो संत काव्य धारा है उसमें प्रमुख हैं, तो जायसी क्या हैं, सूफी काव्य धारा के प्रमुख कवियों में एक हैं, ठीक है। और शेख मोहिदी जी के ये शिष्य रहे और शेरशाह सूरी के समकालीन माने जाते हैं। तो देखिए इनके गुरु का नाम बहुत बार पूछ लिया जाता है एग्जाम में कि कौन इनके गुरु हुए हैं और ये किसके समकालीन रहे, तो शेरशाह सूरी के ये समकालीन रहे। तो शेरशाह सूरी ने क्या किया थी कि जो कहा यह जाता है कि जो मलिक मोहम्मद जायसी थे वो देखने में एक तरीके से कुरूप थे, है ना, तो उनकी कुरूपता का उन्होंने एक तरीके से क्या है, शेरशाह सूरी ने मजाक उड़ाया। तो शेरशाह सूरी को कहीं इनकी कुछ पंक्तियां हैं, देखिए, मोही का हंसेसी की कोह रही, तो मतलब इनके कहने का मतलब ये ये था कि मुझ पर क्यों हंसते हो, अगर हंसना ही है तो मुझ बनाने वाले के ऊपर क्यों नहीं हंसते जिसने मुझे बनाया है, ठीक है। तो ये पंक्तियाँ भी कई बार पूछ ली जाती है कि किसने कही। प्रश्न इस तरीके से पूछा जा सकता है कि किस शासक ने मलिक मोहम्मद जायसी की कुरूपता का मजाक उड़ाया था, तो वो थे शेरशाह सूरी, ठीक है, उन्होंने उनकी कुरूपता का मजाक उड़ाया था। आगे देखिए जो पद्मावत है, जो उसकी जो कहानी है वो किसकी है, देखिए नागमती, पद्मावती और रतन सेन की प्रेम कहानी है ये, है ना, नागमती, पद्मावती और रतन सेन। आप लोगों ने, बहुत सारे लोगों ने पद्मावत मूवी देखी होगी, तो उसमें इस, इसका जो पूरा वर्णन देखने को मिलता है कि क्या क्या चीज़ें उसमें हैं, ठीक है। शुक्ल इसके जो पूर्वार्ध भाग को वो काल्पनिक मानते हैं और लेकिन उत्तरार्ध मतलब पहले का जो आधा भाग है उसको वो मानते हैं कि वो कल्पना से परिपूर्ण है, लेकिन जो आखिरी वाला भाग है, बाद वाला जो हिस्सा है, उसको वो क्या कहते हैं, ऐतिहासिक मानते हैं। तो ये आचार्य रामचंद्र शुक्ल ने कहा है पद्मावत के बारे में, ठीक है। जो पद्मावत है उसे माना जाता है प्रतीकात्मक काव्य कहा जाता है। तो इसमें जितने भी पात्र हैं वो किसी न किसी के प्रतीक के रूप में वर्णित किए गए हैं। तो देखिए कौन कौन से वो प्रतीक हैं, यहाँ से भी प्रश्न पूछने की संभावना रहती है। जो पद्मावत में प्रयुक्त प्रतीकार्थ हैं देखिए वो है रतन सेन। तो रतन सेन किसका प्रतीक है, मन या आत्मा का। सिंहलदीप जो है वो, वो हृदय का है, जबकि पद्मावती सात्विक बुद्धि या परमात्मा का प्रतीक मानी जाती है, ठीक है। हीरामन जो तोता है, सुवा है ना, वो है गुरु का प्रतीक। नागमती दुनिया धंधा या सांसारिक बुद्धि, राघव चेतन शैतान का, ठीक है। और अलाउद्दीन जो है वो माया का प्रतीक माना जाता है। तो ये जो प्रमुख इसमें एक तरीके से पात्र हैं, ये अलग-अलग प्रतीकों के रूप में वर्णित हैं। तो हो सकता है इस तरीके से प्रश्न पूछ लिया जाए तो हमें इसके प्रतीकों के बारे में भी पता होना चाहिए। तो इसी के आधार पर इसको क्या कहा जाता है, पद्मावत को प्रतीकात्मक काव्य कहा जाता है। क्लियर है। आगे है देखिए पद्मावत के बारे में थोड़ी सी और हम जानकारी प्राप्त कर लेते हैं कि पद्मावत की जो भाषा थी वो अवधी है, जिसमें तत्सम शब्दों का प्रयोग ना के बराबर है।
तो देखिए जो पद्मावत है उसकी भाषा क्या है, अवधी, और तत्सम शब्दों का इसमें बिल्कुल भी अभाव है, है ना। तो हो सकता है कि जो पद्मावत की विशेषताएं पूछ ली जाएं या तीन चार पंक्तियां आपको इस तरीके से दी जाएंगी कि पद्मावत की भाषा अवधी है, उसमें तत्सम शब्दों का आधिक्य है, तो ये प्रश्न, तो ये कथन क्या है, गलत है। तो मतलब तीन चार इस तरीके से कुछ एक कथन दे दिए जाते हैं, उनमें से दो कथन आपने देखने हैं कि ठीक है या गलत है, इस तरीके से प्रश्न पूछा जाता है। तो इस तरीके से भी हमें इसको याद रखना होगा। इसका जो रचनाकाल है देखिए 1540 ईस्वी है और पद्मावत में सत्तावन खंड हैं, है ना, और सत्तावन खंडों में रचित प्रबंध काव्य। जबकि पद्मावत का जो नागमती वियोग खंड है वो हिंदी साहित्य की क्या माना जाता है, अनुपम निधि माना जाता है। तो ये भी बहुत महत्वपूर्ण बिंदु है कि हिंदी साहित्य की अनुपम निधि किस खंड को माना जाता है। तो पद्मावती का जो वियोग खंड है, नागमती वियोग खंड है, उसे कहा जाता है हिंदी साहित्य की अनुपम निधि। और ये जो नागमती वियोग खंड है यही हम पढ़ेंगे अपना जो पांचवा हमारा यूनिट है वहाँ पर इनका जो नागमती वियोग खंड लगा हुआ है, तो वहाँ पर हम इसको विस्तार से देखेंगे कि नागमती वियोग खंड में कौन-कौन सी चीज़ें वर्णित हैं। ठीक है, तो ये तो हो गया जो पद्मावत था उसके बारे में थोड़ी सी जानकारी। अब हम देख लेते हैं कि जायसी की जो अन्य रचनाएं हैं, देखिए अखरावट, आखिरी कलाम, कन्हावत, मसलानामा और कहरानामा, ठीक है, या कहारनामा भी इस कई जगह आपको मिल जाएगा। ठीक है, तो ये देखिए जो आचार्य रामचंद्र शुक्ल हुए हैं वो सिर्फ इनकी तीन जो रचनाएं हैं कौन कौन सी हैं वो देखिए, उनको वो इनका ही उल्लेख शुक्ल ने किया है, पद्मावत, अखरावट और आखिरी कलाम। तो इन तीन रचनाओं का उन्होंने क्या किया है, उल्लेख किया है उन्होंने अपने इतिहास में। ठीक है, तो अखरावट में देखिए क्या है कि जो देवनागरी लिपि वर्णमाला के एक एक अक्षर को लेकर सैद्धांतिक बातें कही गई हैं अखरावट में। तो अक्षर से क्या है, अखरावट, इस तरीके से याद रखना कि वर्णमाला के एक एक अक्षर से क्या है याद रखना है, अखरावट को याद रखना है। ठीक है, और जो आखिरी कलाम है, आखिरी का मतलब मृत्यु के समय या फिर जब तहस नहस सब कुछ हो जाता है, तो इस तरीके से इसको याद रख सकते हैं कि आखिरी कलाम में क्या है, कयामत का वर्णन है और बाबर की इसमें क्या है, प्रशंसा का वर्णन मिलता है आखिरी कलाम में। तो ये थी मलिक मोहम्मद जायसी की कुछ एक महत्वपूर्ण रचनाएं, उनके बारे में थोड़ी सी जानकारी। फिलहाल आज की वीडियो के लिए इतना ही। अगले लेक्चर में हम देखेंगे जो सूफी काव्य धारा के अन्य जो कवि हैं उनकी जो काव्य रचनाएं हैं उनके बारे में। तो फिलहाल आज के लिए इतना ही, फिर मिलेंगे नई ऊर्जा और नई स्फूर्ति के साथ। तब तक के लिए मुझे दीजिए इजाज़त। जय हिंद।